नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। बिहार में पंचायत चुनाव का बिगुल फूक चुका है और राज्य निर्वाचन आयोग ने दिशा निर्देश के अनुसार 11 चरणों में पंचायत चुनाव का आयोजन करवाया जाना है, जिसकी शुरुआत अगले महीने की 24 तारीख से हो रही है। वहीं आज हम आपको पंचायत चुनाव के पांचवें चरण से जुड़ी सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार पांचवें चरण के चुनाव के तहत प्रपत्र 5 में सूचना का प्रकाशन 29 सितंबर को होने वाला है। वहीं पांचवें चरण के लिए नामांकन की प्रक्रिया 30 सितंबर से शुरू होने वाली है, जो कि 6 अक्टूबर तक जारी रहेगी, जिसके बाद आएगी स्क्रूटनी की बारी। राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार योग्य और अयोग्य उम्मीदवारों के नामांकन की स्क्रूटनी की प्रक्रिया 9 अक्टूबर को की जाएगी, जिसके बाद अभ्यर्थियों के नाम वापस लेने की अंतिम तारीख 11 अक्टूबर 2021 तय की गई है, जिसके बाद इस दिन उम्मीदवारों को चुनाव चिन्ह भी अलॉट कर दिए जाएंगे, जिसके तहत ही मतदान 24 अक्टूबर को करवाए जाएंगे और मतगणना 26 और 27 अक्टूबर को करवाए जाएंगे। इसके साथ ही पांचवें चरण में कुल मिलाकर 38 जिलों में मतदान का आयोजन करवाया जाएगा, यानी कि इस चरण में पूरे बिहार में पंचायत चुनाव का आयोजन होगा। साथ ही 58 प्रखंडों में चुनाव करवाने की तैयारी की जा रही है, जिसके लिए कुल मिलाकर 12,056 मतदान केंद्र की संख्या चिन्हित की गई है, जिसके लिए 7,810 मतदान भवनों का चयन किया गया है। जिसके बाद अब आइए जानते हैं कि आखिर पांचवें चरण में किन किन जिलों के किन किन प्रखंडों में पंचायत चुनाव का आयोजन होने वाला है। राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार पांचवें चरण में इसुआपुर, तरैया, पचरुखी, आंदर, हथुआ, बिद्दुपुर, कुढ़रनी, आदापुर, पकड़ी दयाल, पताही, बघादो, बाजपट्टी, पुपरी, डुमरी, कटसरी, बहादुरपुर, लदनिया, कलुआही, बासोपट्टी, हसनपुर, रोसरा, बसंतपुर, सौर बाजार, ग्वालपाड़ा, टेढ़ागाछ, केनगर, श्रीनगर, बलरामपुर, प्राणपुर, अररिया, चानन, शेखपुरा का बाकी क्षेत्र, चेरिया, बैरियापुर, बखरी, बेलदौर, हवेली खड़गपुर, लक्ष्मीपुर, बरहट, नारायणपुर, बिहपुर, अमरपुर में मतदान करवाए जाएंगे। हालांकि इस बार के पंचायत चुनाव में सबसे खास बात ये देखने को मिलने वाली है कि चुनाव का आयोजन त्योहार के माहौल में करवाया जा रहा है, लेकिन चुनाव का आयोजन त्योहार के माहौल में करवाया जा रहा है। आलम यह है कि अगले महीने से बिहार में कई सारे त्योहार की शुरुआत होने वाली है। हालांकि राज्य निर्वाचन आयोग ने यही कोशिश की है कि आम जनता की सहूलियत को ध्यान में रखते हुए पंचायत चुनाव का आयोजन उन उन दिनों पर न करवाया जाए जिस दिन किसी त्योहार की तारीख हो। कोशिश यही की गई है कि लोग लोकतंत्र के इस पर्व का हिस्सा अच्छी तरीके से बने और बिना किसी चिंता के अपने मत का इस्तेमाल करें। इसके साथ ही पंचायत चुनाव को लेकर बिहार में तैयारियों का सिलसिला शुरू हो गया है, जिसके तहत ही ईवीएम के रखरखाव से लेकर कोरोना के माहौल में मतदान के आयोजन तक को लेकर खास तैयारी की गई है। साथ ही बाढ़ को भी ध्यान में रखकर चुनाव का आयोजन करवाया जाएगा। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।